क्या आपके मोबाइल फोन का कैमरा भी ओपन नहीं हो पा रहा है? जब भी आप अपने मोबाइल फोन के कैमरा को ओपन करने जा रहे हैं, क्या आपको भी कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल रहा है, something went wrong, close and open the camera app again, learn more, close app के आपको भी कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल रहा है और ऐसे में आप अपने मोबाइल फोन का कैमरा ओपन नहीं कर पा रहे हैं, तो चाहे आपके पास कोई सा मोबाइल फोन क्यों ना हो, realme का हो, oppo का हो, vivo का हो, टेक्नो का, इन्फिनिक्स का हो, तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा प्रॉब्लम एक है तो इसका सोल्यूशन भी एक ही होने वाला है। तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपकी प्रॉब्लम लाइफ टाइम के लिए दूर होने वाली है। तो कैसे आपने इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन के कैमरा से बैक आ जाना होगा। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन के कैमरा से बैक आ जाएंगे तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना होगा। तो जैसे ही आप भी अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो सबसे पहला आपको काम क्या करना होगा, आपको अपने मोबाइल फोन में जो भी आपने अपने प्ले स्टोर से कोई भी थर्ड पार्टी कैमरा आप इंस्टॉल किया होगा, जैसे कि ब्यूटी प्लस आ गया, एच डी कैमरा आ गया, यानी कि कभी कभी क्या करते हैं हम अपने प्ले स्टोर से कोई थर्ड पार्टी कैमरा इंस्टॉल कर देते हैं, उनमें कोई फिल्टर ज्यादा होते हैं, तो आपको सबसे पहले जो भी आपने थर्ड पार्टी ऐप कैमरा अपने प्ले स्टोर से इंस्टॉल किया होगा तो उसको अनइंस्टॉल कर देना। तो दोस्तों क्या होता है ना कि कभी कभी जब भी हम अपने प्ले स्टोर से कोई भी थर्ड पार्टी कैमरा इंस्टॉल करते हैं तो उसके थ्रू हमारे मोबाइल फोन में वायरस आ जाता है, तो जिसके चलते आपके जो कैमरा में ये सब प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन में एक ही कैमरा रखना है और ओरिजिनल वाला कैमरा जो आपको अपने मोबाइल फोन से उधरी से मिला होता है। तो जो भी आपने थर्ड पार्टी कैमरा इंस्टॉल किए होंगे तो सबसे पहले आपको उन कैमरा को अनइंस्टॉल कर देना है। तो ये आ गई पहली सेटिंग। तो दूसरी सेटिंग क्या है, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओके कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको पहला ही दिख रहा होगा नेटवर्क एंड इंटरनेट का, दूसरा कनेक्टेड डिवाइस का, तीसरा है एप्स एंड नोटिफिकेशन। हो सकता है आपके मोबाइल फोन में मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन दिख रहा हो। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशंस को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप लाएंगे तो यहाँ पर आपके मोबाइल फोन की सारी की सारी एप्लीकेशंस आ जाएंगी। अब यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन में ओरिजिनल वाला कैमरा को निकाल देना है। जैसे कि मैंने आपको वीडियोस के शुरू में ही बताया कि आपने जो भी डुप्लीकेट कैमरा इंस्टॉल किया होगा तो उसको अनइंस्टॉल कर देना है, क्योंकि उनके थ्रू वायरस आ जाता है, तो जिसके चलते आपको कैमरा में ये सब प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो सबसे पहले आपने डुप्लीकेट कैमरा को अनइंस्टॉल कर देना, यानी कि डिलीट कर देना। आपको अपने मोबाइल फोन में ओरिजिनल कैमरा रखना है जो आपके मोबाइल फोन में उद्दी से मिला होगा। तो यहाँ पर आपको कैमरा को ओपन कर देना। तो जैसे ही आप कैमरा को ओपन करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। ओपन का, डिसेबल का, फोर स्टॉप का, यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो ध्यान से देखना, जो सेटिंग मैं आपको बताऊंगा, अगर आपने भी ठीक यही सेटिंग अपने मोबाइल फोन में इंप्लीमेंट की तो मैं गारंटी के साथ कहता हूं 101% आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व होने वाली है। तो सबसे पहले आपको फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करना है, देन आपको यहाँ पर ओके कर देना। तो ये आ गई पहली सेटिंग। अब दूसरी सेटिंग क्या करनी है, आपको परमिशन के साथ नीचे का दिख रहा है स्टोरेज एंड केजी, तो आपको स्टोरेज एंड केजी के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप स्टोरेज एंड केजी के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, क्लियर केजी का, दूसरा मिलता है क्लियर स्टोरेज का। आपको दोनों को कर देना है, पहले क्लियर केजी करना है, देन फिर क्लियर स्टोरेज करना है। पहले क्लियर स्टोरेज नहीं करना, अगर आपने पहले क्लियर स्टोरेज की तो फिर आपकी problem Solve नहीं होगी। तो ध्यान से देखना, जो जो मैं आपको स्टेप बताऊंगा तो आपको भी ठीक ऐसा करना है। पहले करना है क्लियर कीजिए, दूसरा करना है क्लियर स्टोरेज। तो जैसे ही आप इन दोनों को कर देंगे, अब यहाँ से आपको बैक आ जाना। तो जैसे ही बैक आ जाएंगे, आगे आपकी दो सेटिंग। पहली सेटिंग मैंने आपको क्या बताई, सबसे पहले आपको अपने डुप्लीकेट कैमरा को डिलीट कर देना। तो पहली सेटिंग आ गई हुई, जो भी आपने जितने भी किए होंगे उन सारों को अनइंस्टॉल कर देना। तो दूसरी सेटिंग मैंने आपको इस सेटिंग्स में आने के बाद बताई। अब आपको तीसरी सेटिंग करनी है। तीसरी सेटिंग क्या करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद जो भी आना वाला बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, इमरजेंसी का, लॉकडाउन का, पावर का। तो यहाँ पर आपको पावर पर क्लिक करना है। तो जैसे ही पावर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे। तो अब आपको यहाँ पर पावर ऑफ और रिस्टार्ट है, तो आपको अपने मोबाइल फोन को एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट कर देना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन को एक बार रिस्टार्ट कर देंगे तो उसके बाद मैं आपको लाइव प्रूफ कर सकता हूँ कि हमारी Problem Solve हुई या नहीं। तो दोस्तों जैसे ही यहाँ पर मैं कैमरा पर ओपन करता हूँ, तो जैसे ही मैं कैमरा को ओपन कर रहा हूँ तो यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो जो भी परमिशन मांगा आपको अलाउ कर देना। तो जैसे ही आप परमिशन को अलाउ कर देंगे तो यहाँ पर आपको जो भी मांगेगा permission while using the app को अलाउ कर देना है। तो जैसे ही आप अलाउ करेंगे तो यहाँ पर बता रहा है अल्ट्रा वाइड एंगल मोड, तो आपको उस पर क्लिक कर देना। तो जो भी डब्बा है इस पर डब्बे पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप डब्बे पर क्लिक करेंगे देखिए आपके सामने मेरा कैमरा ओपन होकर आ रहा है। तो जैसे ही मैं सेल्फी को यहाँ पर ओपन करता हूँ देखिए आप देखिए मेरे सेल्फी के आगे हाथ आ रहा है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी जो इस कैमरा की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.